22 अक्टूबर राशि मेष ओवरव्यू।
आज आप किसी प्रतियोगिता के मूड में हैं। जिंदगी के कुछ क्षेत्रों के लिए ये ठीक है, लेकिन ध्यान रहे कि आप कुछ ज्यादा उग्र ना हो जाएं, खासतौर से अपने परिवार को लेकर। आज आपको अपनी भावनाओं को संतुलन में रखना होगा।
22 अक्टूबर राशि मेष रोमांस।
आज अपने प्रेमी के साथ आप यादगार पल बिताएंगे। सभी परेशानियों को पीछे छोड़कर साथ घूमने से संबंध में नई मजबूती आएगी।
22 अक्टूबर राशि मेष करियर।
आज आपको अपने कुशल कार्य प्रदर्शन के लिए सम्मानित किया जा सकता है। इससे आपको ज्यादा मेहनत व लगन से काम करने की प्रेरणा मिलेगी, लेकिन इस प्रशंसा को अपने सिर पर न चढ़ने दें। अगर आप इसमें सफल रहे तो आपको लाभ ही होगा। संप्रेषण कला में निपुण मैनेजर भी अपने काम को पूरी कुशलता से पूरा कर पाएंगे।
22 अक्टूबर राशि मेष फाइनेंस।
अगर आप कानून संबंधित काम करते हैं, विशेषकर सामाजिक कानून, तो आपका आज का दिन अत्यंत लाभदायक होगा। आपके हाथ में एक बड़ा काम अर्थात व्यवसाय आएगा या फिर आपको पद वृद्धि मिलेगी। इस समय को अपने आर्थिक लक्ष्य को पाने के लिए इस्तेमाल करें।
22 अक्टूबर राशि मेष हेल्थ।
आज आप ज्यादा ऊर्जावान रहेंगे। आज आप राहत की सांस लेंगे और आज आप अच्छा भी महसूस करेंगे। हाल ही में आई समस्या गंभीर नहीं बनेगी, इसलिए अपनी सेहत का पूरा ध्यान रखें।
22 अक्टूबर राशि वृष ओवरव्यू।
आपके घर में खुशियों का माहौल बना हुआ है, क्योंकि आप जानते हैं कि आप अपने परिजनों और दोस्तों के साथ मजा कर रहे हैं। विदेश से भी आपके कुछ रिश्तेदार आ सकते हैं, उनके स्वागत के लिए तैयार रहें। काम का बोझ शायद आपको उनके साथ का मजा ना लेने दे, लेकिन आप दोनों में संतुलन बनाने की कोशिश करें।
22 अक्टूबर राशि वृष रोमांस।
अपने पार्टनर की योग्यता को लेकर आज आप थोड़ा असंतुष्ट होंगे। आपको अपनी अपेक्षा में बहुत नीचे जाने की जरूरत नहीं है, पर फिर भी यथार्थवादी बने। अगर आप पूर्णता की तलाश में रहेंगे तो निराशा के अलावा आपको कुछ हाथ नहीं लगेगा। आप पाएंगे कि कोई आपकी ओर निहार रहा है।
22 अक्टूबर राशि वृष करियर।
अपनी सही जगह प्राप्त करना आपके लिए आसान नहीं होगा, क्योंकि आप एक जगह से दूसरी जगह घूमते फिर रहे हैं। आज आप सोच रहे हैं कि आप अपनी सुविधा के दायरे से बाहर निकलकर कोई नया करियर शुरू करें। आप जिस पदवी पर हैं वहां आपको अच्छा नहीं लग रहा है और इसकी दिनचर्या से आप थोड़े बोर भी हो गए हैं। आप अब भी सही नौकरी की तलाश में हैं। आज अपने काम के बारे में जल्दबाजी में कोई निर्णय ना लें, लेकिन अपने सभी विकल्पों के बारे में सही से सोच लें।
22 अक्टूबर राशि वृष फाइनेंस।
आपकी आर्थिक स्थिति सुधरेगी। बहुत हद तक मुमकिन है कि ऑफिस में आपको कोई महत्वपूर्ण जिम्मेदारी दी जाए जिससे कि आपको आर्थिक लाभ होगा। आर्थिक सफलता से आपकी जिंदगी में न सिर्फ एक नई चमक आएगी, बल्कि उन्नति के और भी कई रास्ते खुलेंगे। ये भी मुमकिन है कि आपके वेतन में बढ़ोतरी हो। जो लोग इंटीरियर डिजाइन का कोर्स कर नई नौकरी ढूंढ रहे हैं, उन्हें आज नौकरी के लिए बुलावा आने की भी संभावना है।
22 अक्टूबर राशि वृष हेल्थ।
आज आप महसूस करेंगे कि आप बहुत समय से बैठे रहने का काम कर रहे हैं और उसका हर्जाना आपके शरीर को देना पड़ रहा है। आपने कभी सोचा भी नहीं होगा, पर आपको कुछ दर्द हो सकता है। अब वो समय आ गया है जब आपको उठकर जिम जाना होगा। इससे आपको दुनिया अच्छी लगने लगेगी।
22 अक्टूबर राशि मिथुन ओवरव्यू।
आज आपको अपने विचारों को स्पष्टता से अभिव्यक्त करने की कोशिश करनी चाहिए। आप बेमिसाल विचारों से भरे हैं, लेकिन ये विचार अपना महत्व खो देंगे अगर आप उन्हें सही तरह से व्यक्त न कर पाएं। जो बोलें धीरे और स्पष्टता से बोलें। साथ ही इस बात का ध्यान दें कि सुनने वाला व्यक्ति आपको अच्छी तरह से समझ पा रहा है या नहीं। पूरा प्रयास करें कि दूसरा व्यक्ति वही समझे जो आप कहना चाह रहे हैं। इससे आप अंत में बहुत सी परेशानियों से बच सकेंगे।
22 अक्टूबर राशि मिथुन रोमांस।
अगर आप अकेले हैं तो आज आप ये सोचने के लिए थोड़ा समय निकालें कि आप कैसा पार्टनर चाहते हैं। पिछले समय में आप गलत व्यक्तियों से मिलते रहे हैं जिससे आपका दिल टूटा। वैसे व्यक्ति से मिलें जो आपको खुश रखे। लंबा स्थायी रिश्ता अपना निर्देशित लक्ष्य बनाएं।
22 अक्टूबर राशि मिथुन करियर।
आज आपको सावधान रहना होगा क्योंकि आपके व्यावसायिक विरोधी आपको नीचा दिखाने की ताक में हैं। आपको जल्दी ही अपने विरोधियों का सामना करना पड़ेगा। अब जब आपको पता है कि आपके विरोधी आपको नीचा दिखाना चाहते हैं तो आप बैठे ना रहें और जहां तक आपके काम और छवि का सवाल है, इस बात को गंभीरता से लें। उनसे आगे निकल जाएं और उनको उन्हीं के खेल में हरा दें।
22 अक्टूबर राशि मिथुन फाइनेंस।
कुछ वस्तुएं जिन्हें आप बहुत पहले खो चुके थे, आपको आज वो मिल जाएंगी। ये आपके लिए कोई विशेष वस्तु हो सकती है। आज का दिन आपके लिए सबसे अच्छा है क्योंकि आज आप अपनी बहुमूल्य वस्तुएं प्राप्त कर सकते हैं। अपनी आंखें सतर्कतापूर्वक खुली रखें क्योंकि आज आपको जो चीजें प्राप्त होंगी उनमें से एक वस्तु इतनी मूल्यवान है जिसे आप कभी भी प्राप्त नहीं कर सकते थे।
22 अक्टूबर राशि मिथुन हेल्थ।
आज आपको छोटी छोटी बीमारियों जैसे कफ और कोल्ड से बचकर रहना होगा। ध्यान रखें कि आप अपने हाथ अच्छे तरीके से धोएं और किसी भी वस्तु को मुंह में न डालें, क्योंकि आप बीमार पड़ सकते हैं। ऐसी बीमारियां आपके शरीर को अंदर से नुकसान दे सकती हैं।
22 अक्टूबर राशि कर्क ओवरव्यू।
आपको विदेश जाने का न्योता मिल सकता है, इसलिए अपनी आंखें और कान खुले रखें ताकि आप सही अवसर को हाथ से न जाने दें। ये न्योता काम से संबंधित हो सकता है या फिर निजी भी हो सकता है। कैसा भी हो, लेकिन इससे आपको लाभ होगा, लेकिन आपको अपने खर्चों पर थोड़ा काबू रखना होगा।
22 अक्टूबर राशि कर्क रोमांस।
आज आपको अपना संबंध टूटता प्रतीत होगा, किंतु हालात उतने खराब नहीं जितने कि दिखते हैं। अपने साथी की भावनाओं व अपनी इच्छाओं में तालमेल लाकर व कुछ समय देकर परिस्थितियां बेहतर बनाई जा सकती हैं।
22 अक्टूबर राशि कर्क करियर।
आज आप अपने करियर को लेकर किसी करियर एडवाइजर से मिलने की सोचेंगे। आपका ये निर्णय बहुत ही सही है, क्योंकि अब अपनी करियर संबंधी योजना बनाने का समय आ गया है। आज के दिन का उपयोग खुद को सही रास्ते पर लाने में करें।
22 अक्टूबर राशि कर्क फाइनेंस।
आज अपने ऊपर या अपने किसी प्रिय व्यक्ति पर खर्च कीजिए। सिर्फ कार्ड या उपहार पर ही निर्भर ना रहते हुए अपने मूड को भी बदल डालिए। आज उनके लिए सबसे बढ़िया, अच्छी सोच वाली और संवेदनशील ऐसी वस्तु उपहार में खरीदिए और इस खरीदारी के दौरान अपने लिए भी कुछ ना कुछ ले ही लीजिए।
22 अक्टूबर राशि कर्क हेल्थ।
आज आप अपने स्वास्थ्य को उच्च स्तर पर पाएंगे। आपके पास सही मात्रा में ऊर्जा है तो इसका उपयोग जरूरी व्यायाम करने में करें। आप खुद को स्वस्थ रखने की अच्छी आदत को बनाए रखें। आप देखेंगे कि आप ऊर्जावान और स्वस्थ महसूस करेंगे।
22 अक्टूबर राशि सिंह ओवरव्यू।
बहुत लंबी प्रतीक्षा के बाद कानूनी लड़ाई का फैसला आपके हक में रहेगा। अब आप चैन की सांस ले सकते हैं। आपके वकील की सलाह अब काम आएगी। परिस्थिति को ध्यान से समझें और जरूरी कदम उठाएं। इस कानूनी मुद्दे को अब पूरी तरह से खत्म कर दें।
22 अक्टूबर राशि सिंह रोमांस।
आज आपका पार्टनर आपके लिए सहूलियत लाएगा। आप दुनिया भर के तनाव को किनारे कर अपने सच्चे पार्टनर के साथ समय बिताएंगे। आपको पता है कि रिश्ते को खुद आगे ले जाना होता है। आज उसे आप महसूस कराएं कि इस दुनिया में उसके लिए आपसे बढ़कर कोई खास नहीं हो सकता।
22 अक्टूबर राशि सिंह करियर।
मानसिक व शारीरिक स्वास्थ्य के कारण आपके कार्य प्रदर्शन में वृद्धि होगी। आपके काम व पढ़ाई में आप पूरा मन लगाकर काम करना चाहेंगे। आज आपको कार्यक्षेत्र में अपना लोहा मनवाने की कोशिश करनी चाहिए और इसके लिए निरंतर प्रयास करते रहें।
22 अक्टूबर राशि सिंह फाइनेंस।
अगर साझेदारी में कोई काम शुरू करते हैं तो आज इसमें किसी तरह का फायदा नहीं दिख रहा है, इसलिए अभी तो इस ख्याल को हर हाल में मन से निकाल दें। इसका यह भी कारण हो सकता है कि जिसके साथ आप साझेदारी करने जा रहे हैं वह व्यावसायिक तौर पर आपके बराबर का नहीं हो और बाद में आपको इसका खामियाजा भुगतना पड़े।
22 अक्टूबर राशि सिंह हेल्थ।
जो खाना आपकी सेहत के लिए ठीक नहीं है उससे आपको दूर रहना होगा। आज आपको मजबूत रहना होगा। ध्यान रहे, अपने मन पर काबू करके ही आप अपनी सेहत का लंबे समय तक ख्याल रख सकते हैं।
22 अक्टूबर राशि कन्या ओवरव्यू।
अगर आपको काम के सिलसिले में या निजी काम के लिए किसी यात्रा पर जाना था तो किसी कारण आपकी इस योजना में बाधा आ सकती है। या तो आपकी यात्रा कुछ दिनों के लिए टल सकती है या फिर आपकी योजना पूरी तरह से बदल सकती है, लेकिन इस बदलाव के कारण आप नाराज ना हों।
22 अक्टूबर राशि कन्या रोमांस।
आपके शांत व रोमांटिक जीवन में अपने साथी के साथ कुछ मतभेद हो सकते हैं। इन अवांछनीय परिस्थितियों से निपटने के लिए यदि आप अपने साथी को प्यार भरी निशानी देंगे तो वह अचूक इलाज साबित होगा, जिससे आपसी प्रेम फिर से उमंगे भरने लगेगा।
22 अक्टूबर राशि कन्या करियर।
आज आप पाएंगे कि पिछले कुछ समय से जो बात आपको परेशान कर रही थी, आज वो परेशानी कम हो रही है। आप पर काम का बहुत बोझ रहेगा, लेकिन काम से संबंधित कुछ तनाव आज कम हो जाएगा। कम तनाव के इस दौर का लाभ उठाकर आपको अपने उत्पादन को बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए।
22 अक्टूबर राशि कन्या फाइनेंस।
आज किसी के साथ कोई साझेदारी करते हुए या कोई लेन देन करते हुए सावधान रहें। जरूरी नहीं कि हर किसी का प्रस्ताव नकार ही दें, लेकिन साझेदार चुनते वक्त सावधानी बरतें और किसी दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने से पहले उसे ठीक से जान समझ लें। आप निश्चिंत हो लें कि जिसके साथ आप साझेदारी कर रहे हैं उसे आप पहले से ही जानते हैं। आपको उसके पिछले रिकॉर्ड को भी जान लेना चाहिए। जहां तक पैसे का सवाल है, किसी पर आंख मूंद कर विश्वास नहीं कर लेना चाहिए।
22 अक्टूबर राशि कन्या हेल्थ।
आज आप अच्छा महसूस करेंगे और आपकी ऊर्जा का स्तर भी ऊंचा रहेगा।
कुछ स्वास्थ्य विकार के बाद आप अपना स्वास्थ्य फिर से अच्छा महसूस करेंगे। आप अपने अच्छे स्वास्थ्य और ऊर्जा का उपयोग कुछ जरूरी व्यायाम, अच्छे स्वास्थ्य और अच्छे खान पान को कायम रखने में करें।
22 अक्टूबर राशि तुला ओवरव्यू।
आप में से वो लोग जो अपने परिवार से दूर रह रहे थे, अपने परिवार के साथ अच्छा समय बिता सकेंगे। इस समय का प्रयोग आप अपनी पुरानी मीठी यादों को ताजा करने के लिए भी कर सकते हैं। आपके इस खुलेपन से सभी परिजनों व मित्रों को बहुत खुशी मिलेगी। वो बदले में आपको बहुत प्यार देंगे। इस समय आपको अपने परिजनों के साथ काम करने से लाभ भी होगा।
22 अक्टूबर राशि तुला रोमांस।
आज आपको अपने प्रेमी से एक तोहफा मिलेगा जो आपको हैरानी में डालेगा। वो प्रेमी हाल में की गई सफलता के लिए आपका प्रशंसक रहा है। आप उसकी कृतज्ञता से हैरान होंगे। आप दोनों एक दूसरे के लिए गर्मजोशी महसूस करेंगे। अगर आज आप कोशिश करें तो ये रिश्ता सफल हो सकता है। इसका आनंद लें।
22 अक्टूबर राशि तुला करियर।
आत्मविश्वासी व मेहनती लोगों के लिए काम की कोई कमी नहीं है। इन विशेषताओं के कारण आप विषम परिस्थिति में भी आसानी से काम कर सकेंगे। आज कठिन परिस्थिति में भी आसानी से काम करने की इच्छा के चलते आप अपनी योजनाओं को समय पर पूरा कर सकेंगे। आपकी ताकत व विश्वास आपको बहुत आगे ले जाएगा।
22 अक्टूबर राशि तुला फाइनेंस।
अगर आप अपने लाभ को और अधिक बढ़ाना चाह रहे हैं तो आज इस दिशा में भरपूर कोशिश करने का दिन है। हालांकि यह थोड़ा मुश्किल है, इसीलिए जो भी बन सके कीजिए। सही समय पर सही प्रयास करके इस लाभ को पाया जा सकता है।
22 अक्टूबर राशि तुला हेल्थ।
आज आप सेहत को लेकर थोड़ा लड़खड़ा सकते हैं। आज आप सेहत को लेकर थोड़ा लड़खड़ा सकते हैं, मगर कोई अच्छी खबर मिल जाने के बाद मानसिक तनाव कम हो जाएगा, जिसकी वजह से आप अच्छा महसूस करेंगे। अपने अच्छे स्वास्थ्य का आनंद उठाते हुए व्यायाम और ताजी हवा का भी लुत्फ उठाएं।
22 अक्टूबर राशि वृश्चिक ओवरव्यू।
आपको अचानक कोई खोई हुई वस्तु मिल जाएगी। ये कोई प्यारा सा तोहफा, कोई कीमती चीज या फिर कोई महत्वपूर्ण दस्तावेज भी हो सकता है। कुछ भी हो, अब आप इसे संभाल कर रखें और इसके मिल जाने की खुशी में अपने सितारों को धन्यवाद दें।
22 अक्टूबर राशि वृश्चिक रोमांस।
आज किसी नए रिश्ते को शुरू करने से पहले अच्छी तरह उसे परख लें। इस रिश्ते की सफलता के लिए तर्कसंगत बुद्धि का इस्तेमाल करें और बिना सोचे समझे हवा में न बहें। आपके लिए रिश्ता अच्छा साबित हो सकता है अगर आप इसके प्रति आश्वस्त हों। आज आपको अपने पार्टनर के चुनाव के वक्त यथार्थवादी और तर्कसंगत होना जरूरी है।
22 अक्टूबर राशि वृश्चिक करियर।
अगर आप किसी नई नौकरी की तलाश में हैं तो वो खुशखबरी आपको जल्दी ही मिलने वाली है। अपने विचारों को सकारात्मक रखें, इसका लाभ आपको आने वाले समय में जरूर होगा। इस नए मौके का पूरा लाभ उठाने की कोशिश करें।
22 अक्टूबर राशि वृश्चिक फाइनेंस।
यदि आपने किसी कर्ज के लिए आवेदन कर रखा है तो आज उधर से अच्छी खबर मिल सकती है। इसमें देर लगी पर आपके सब्र का फल मीठा निकला। इस रकम को समझदारी से खर्च करें और जो मदद आपको मिल रही है उसे अनाप शनाप गंवाना भी ठीक नहीं। हाँ, कर्ज उतना ही ठीक जितना आप आसानी से चुका सकें।
22 अक्टूबर राशि वृश्चिक हेल्थ।
आप खुद पर संयम बना के रखें ताकि आपको कोई शारीरिक परेशानी न हो, खासकर तब जब आप दूसरों से अपनी परेशानी छुपाते हैं। आप तनाव की स्थिति अपने दिमाग में ज्यों की त्यों बनाए रखेंगे। आज आप तनाव कम करें, जिसका असर आप अपने स्वास्थ्य पर देख सकते हैं।
22 अक्टूबर राशि धनु ओवरव्यू।
आज आप शायद खुद को किसी सामाजिक मुद्दे में फंसा हुआ पाएंगे। इससे बाहर निकलने के लिए कूटनीति का सहारा लें। ये परेशानी आपकी वजह से खड़ी नहीं हुई है, लेकिन फिर भी आप इसमें फंस गए हैं। आप बस अपनी संप्रेषण कला का प्रयोग करें और सब कुछ अपने आप ही ठीक हो जाएगा।
22 अक्टूबर राशि धनु रोमांस।
आज रोमांस के मामले में आपका अवसरों से भरा दिन है। आपके आसपास का कोई व्यक्ति जिसे आप नहीं जानते पर वह आपसे आकर्षित है, आपकी उससे मुलाकात होगी।
22 अक्टूबर राशि धनु करियर।
अगर आप अपने निश्चय पर अटल रहें तो जहां पहुंचना चाहते हैं वहां पहुंच सकते हैं। आपके पास कोई जादुई छड़ी नहीं है, लेकिन अगर आप अपने काम को कड़ी मेहनत से पूरा करने की कोशिश करें तो सफल जरूर होंगे। आप अपनी क्षमता के प्रति ईमानदार रहें और नए-नए क्षेत्रों में अपनी रुचि बनाएं।
22 अक्टूबर राशि धनु फाइनेंस।
आप एक लाभकारी जमीन जायदाद संबंधी सौदा खरीदने वाले हैं, अतः अपनी आंखें खुली रखें, विशेषकर जमीन जायदाद के अच्छे सौदों के लिए। आपको एक महत्वपूर्ण जमीन का टुकड़ा हाथ लगने वाला है, इसलिए आप अपने नजदीक के दलाल से बातचीत कर अच्छी जमीनों की सूची तैयार करें।
22 अक्टूबर राशि धनु हेल्थ।
आज आपको अपनी सेहत का ध्यान रखना होगा। हो सकता है आपको सर्दी, गर्मी या फिर श्वास संबंधित समस्या हो जाए। मदिरापान और शीतल पेय से दूर रहें और ध्यान रहे धूम्रपान से भी दूर रहें। हो सके तो धूल और धुएं से दूर रहें।
अगर आपको बुखार महसूस हो तो पूरा आराम करें ताकि ये बीमारी दूर हो जाए।
22 अक्टूबर राशि मकर ओवरव्यू।
आज आप किसी सामाजिक समारोह में भाग लेंगे। ये समारोह आपके किसी रिश्तेदार के घर भी हो सकता है। इस समारोह में जाने से आपको बहुत खुशी मिलेगी, इसलिए इस समारोह में जाना आपके लिए बहुत जरूरी है।
22 अक्टूबर राशि मकर रोमांस।
यद्यपि आप अपने रिश्तों की गरिमा से खुश हैं, तब भी आप पाएंगे कि आज आप या आपका साथी अत्यंत व्यस्त है, जिस कारण आप अपने आप को अवांछनीय महसूस करेंगे। वह अपने साथी के प्यार में भी कमी महसूस करेंगे। आपको अपने साथी से इस विषय पर खुलेपन से विचार करना होगा, जिससे ईमानदारी से समस्या का हल निकाला जा सके। ये कठिन समय जल्दी ही गुजर जाएगा।
22 अक्टूबर राशि मकर करियर।
आज का दिन अपना पूरा जोर लगाकर अधिकारियों को प्रसन्न करने का है। यदि इस समय पदोन्नति का काम चल रहा है और आप कड़ी मेहनत कर रहे हैं, तब निश्चय ही अच्छे परिणाम मिलेंगे।
22 अक्टूबर राशि मकर फाइनेंस।
जरूरत है कि आप व्यवसाय के नए विकल्प पर तुरंत और सकारात्मक ढंग से सोचें। इसका आपको बड़ा फायदा मिलेगा। आप इस विकल्प को अपनी मेहनत से हकीकत में बदल दीजिए। व्यवसाय में सफलता का मूल मंत्र यही तो है। थोड़े बहुत उतार चढ़ाव के साथ आपकी आर्थिक स्थिति लगातार ठीक होती जाएगी। कभी किसी छोटे मोटे बदलाव से चिंतित ना हो, क्योंकि आप अपनी मेहनत से ऐसे आर्थिक संकटों से तुरंत पार पा लेंगे।
22 अक्टूबर राशि मकर हेल्थ।
आज आपको थोड़ी सावधानी बरतने की आवश्यकता है, जिससे आप अच्छा स्वास्थ्य कायम रख सकें। अपने आप को विवादास्पद स्थितियों से दूर रखें ताकि आप किसी मानसिक उलझन में न पड़ें। आप उन कामों से दूर रहें जिनसे आपका मूड खराब हो सकता है। सिर्फ खाने के लिए न खाएं, बल्कि आपको इसमें सावधानी भी बरतने की आवश्यकता है। ध्यान रखें कि पौष्टिक भोजन ही आपको स्वस्थ रखने में सहायक होगा।
22 अक्टूबर राशि कुंभ ओवरव्यू।
आज शायद आपको अपने मित्रों व सहकर्मियों से कोई मदद ना मिले, इससे आपको शायद निराशा भी हो, लेकिन याद रखें कि हर किसी की अपनी कुछ सीमाएं भी होती हैं। बिना सोचे समझे जल्दबाजी में कोई निर्णय ना लें। आत्मविश्वास बनाए रखें। आज आप किसी भी चुनौतीपूर्ण परिस्थिति का सामना आसानी से कर पाएंगे।
22 अक्टूबर राशि कुंभ रोमांस।
अपना साथी चुनने में सावधानी बरतें व पहले की तरह गलती को न दोहराएं। लंबे समय तक आपको व आपके परिवार को सुख प्रदान करने वाले साथी का चुनाव करें। शुरुआत में उत्तेजक लगने वाले व आपको उचित महत्व न देने वाले लोगों से दूर रहें।
22 अक्टूबर राशि कुंभ करियर।
आज आपको एहसास होगा कि आप अपनी मेहनत से ही इतनी आगे आ सके हैं। सफलता पाने के लिए लगातार अपना ध्यान केंद्रित करके प्रयास करने की जरूरत होती है। लगातार काम करने से आपको अपने साथियों से भी इज्जत मिलती है।
22 अक्टूबर राशि कुंभ फाइनेंस।
आप पाएंगे कि दूर विदेश में बैठा कोई आदमी आर्थिक रूप से आपके लिए फायदेमंद साबित हो रहा है। यह फायदा या तो उस नेटवर्क का नतीजा है जो आपने हाल में बनाया था, या ये लाभ सीधे आपके बॉस के चलते मिल रहा है। यूं ही काम करते रहें, फायदे और भी मिलेंगे।
22 अक्टूबर राशि कुंभ हेल्थ।
आज आपको बीमारी में आराम मिलेगा। बस आप खान पान और अपनी जीवन शैली में सुधार लाएं जिससे आपको फायदा मिले। इससे आपके पेट को आराम मिलेगा और किसी बड़ी बीमारी से बचाव भी होगा।
22 अक्टूबर राशि मीन ओवरव्यू।
समय निकालकर कहीं बाहर घूमने जाएं। आपको प्रकृति की गोद में जाने की जरूरत है। इससे आप अपनी सही पहचान भी कर पाएंगे। अब आपको घर की चार दीवारी से बाहर निकलना ही होगा। क्यों ना आप कहीं बाहर छुट्टियां मनाने चले जाएं। ज्यादा सोच विचार की जरूरत नहीं है। अपना सामान लगाइए और बाहर मस्ती करने निकल जाइए।
22 अक्टूबर राशि मीन रोमांस।
अगर आप किसी शादी को लेकर बातचीत कर रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। कोशिश कीजिए, सारी बाधाएं दूर हो जाएंगी। आज डेट भी फाइनल हो सकती है।
22 अक्टूबर राशि मीन करियर।
आज आपके सभी रुके हुए काम पूरे हो सकेंगे। सिर्फ आपको उन पर एक बार नजर डालनी होगी। आप में से जो लोग अपना डिपार्टमेंट बदलने की सोच रहे हैं वो आज ऐसा कर सकते हैं।
22 अक्टूबर राशि मीन फाइनेंस।
अगर आप व्यापार में हैं तो आपके लिए बहुत बढ़िया दिन है। व्यापार में लाभ के संकेत हैं। कोई आर्थिक समस्या है तो वह दूर हो जाएगी। आपके लिए व्यापार और करियर के कुछ अच्छे विकल्प खुल रहे हैं, इसलिए आप कुछ नए आइडिया और संपर्क ढूंढने शुरू कर दीजिए।
22 अक्टूबर राशि मीन हेल्थ।
अगर आपको हाल ही में ब्लड प्रेशर जैसी परेशानी आई है तो आज वो दिन है जब आपको इस समस्या से निजात पाने के लिए इसका हल ढूंढना होगा। आज वो दिन है जब आपको असुरक्षित खाने से सावधान रहना होगा। कसरत करते रहें, इससे टेंशन कम होगी और आपकी सेहत में भी सुधार आएगा।